So good morning friends, welcome to my channel EDWARD's WING. And आज हम बात करेंगे JKSSB की तरफ से जो दो तीन अपडेट्स रात को आई हैं उसके बारे में बात करेंगे, जिसमें हम ये देखेंगे कुछ नए एग्ज़ाम हैं जो कि शेड्यूल्ड किए गए हैं। अ, कुछ जो 25 तारीख से सॉरी 27 अक्टूबर से स्टार्ट हो रहे हैं, उसके अलावा जो है ये एक एग्ज़ाम जो है जिसके लिए एडवांस नोटिस जो है JKSSB की तरफ से आया है। तो देखेंगे हम कौन सा एग्ज़ाम है और कब होना है, वो भी देखेंगे। उसके बाद स्किल टेस्ट जो है, कुछ स्किल टेस्ट की टेंटेटिव डेट्स आपको पता है पहले ही अनाउंस थी और उसके ऊपर जो है एडमिट कार्ड वगैरह जो है उसके लिए आ गए हैं। तो कौन से एग्ज़ाम हैं, कब से लेकर कब तक होने हैं, उसके बारे में डिस्कस करेंगे। और सबसे बड़ी बात कि जूनियर असिस्टेंट का एग्ज़ाम जो कि 11 अक्टूबर से कहा गया था एडवांस नोटिस में कि 11 अक्टूबर से उसका होगा, बाकी सब स्किल टेस्टों की डेट आ गई है, लेकिन उसमें जूनियर असिस्टेंट के एग्ज़ाम जो है वो उसमें शेड्यूल्ड नहीं है। तो उसके बारे में भी देखेंगे क्या वो एग्ज़ाम जो है वो पोस्टपोन्ड हो चुके हैं या नहीं हो चुके हैं। तो इन तीनों मुद्दों पर जो है वो आप बा-, आज बात करेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं वीडियो अपनी। तो सबसे पहले तो एडवांस नोटिस की बात करें, आपको पता है 27 अक्टूबर से लेके 12 नवंबर तक जो है ऑलरेडी एग्ज़ाम शेड्यूल्ड रखे थे आपने, अ, JKSSB ने, लेकिन उसके बीच जो है एक और एग्ज़ाम जो है उसको डाल दिया गया है। सीबीटी एग्ज़ाम ही इसका भी होना है, लेकिन ये एग्ज़ाम जो है वो पहले जो है, अ, उसमें नहीं था। जैसे आप देखोगे कि इसमें कौन-कौन सा एग्ज़ाम जो है इसमें डाला गया है, तो वो है आपका assistant motor vehicle inspector, sub motor vehicle inspector. ये दो एग्ज़ाम जो हैं ये 8 नवंबर जो हैं 8 नवंबर 2021 को अब जो हैं शेड्यूल्ड कर दिए गए हैं। एडवांस में आपको बता दिया गया है ताकि आप लोगों को प्रिपरेशन का टाइम मिल जाए जिन भी बच्चों ने जो है ये फॉर्म भर रखा है। तो ये भी एग्ज़ाम जो है अब आपका 8 नवंबर को होगा, उसी बैच के अंदर ही हो जाएगा। इसकी डेट जो है वो पहले नहीं बताई गई थी, ठीक है। तो 8 नवंबर को तैयार रहिएगा जिन जिन बच्चों ने भी असिस्टेंट मोटर व्हीकल इंस्पेक्टर और सब मोटर व्हीकल इंस्पेक्टर का एग्ज़ाम जो है वो भरा हुआ है, ठीक है। एडमिट कार्ड इसके कब से डाउनलोड होने हैं तो उसके बारे में आपको एक अलग नोटिस के थ्रू बताया जाएगा, ठीक है। अब चलते हैं दूसरे नोटिफिकेशन पर। तो दूसरा नोटिफिकेशन जो है ये आपकी स्किल टेस्ट को लेकर आया है। एडवांस नोटिस आपको बताया गया था कि 11 अक्टूबर से स्किल टेस्ट जो है वो शुरू हो जाएँगे और उसके, उसको लेकर ही जो है आगे, अ, फर्दर डिटेल में बताया गया है कि किस किस बच्चे का एग्ज़ाम कब कब होना है और एडमिट कार्ड इसके लिए आपके जो है वो आज से डाउनलोड होने शुरू हो जाएँगे। लेकिन अजीब चीज़ इसमें ये देखने को मिली है कि जूनियर असिस्टेंट की जो पोस्टें थी, जो कि काफ़ी सारी पोस्टें थी जिसके लिए काफ़ी ज़्यादा फॉर्म जो है वो लगे हुए थे, उसको लेकर इसमें कोई भी नोटिफिकेशन नहीं देखने को मिला हुआ है। तो इस पर बच्चों का सस्पेंस बन गया है कि पोस्टपोन्ड हो गया है या नहीं हो गया। चलिए उसके बारे में बात, बाद में बात करेंगे। पहले हम देखते हैं कि स्किल टेस्ट जो है ये कब कब होगा, कौन सी ले-, डेट से लेकर कौन सी डेट तक होगा और आपको क्या करना है इसमें। तो ज़रूरी कुछ पॉइंट्स जो हैं इसमें आइए देखते हैं। सबसे पहले तो कौन-कौन सी पोस्ट के लिए ये स्किल टेस्ट होना है, तो जूनियर स्केल स्टेनोग्राफर के लिए होगा, देन पर्सनल असिस्टेंट के लिए होगा और आपका स्टेनोटाइपिस्ट, अ, स्टेनोटाइपिस्ट जो है, ये तीन पोस्टें हैं, इन्हीं के लिए स्किल टेस्ट होगा। जूनियर असिस्टेंट का एग्ज़ाम जो है वो इसमें नहीं है, उसका स्किल टेस्ट नहीं है। तो जिन बच्चों ने वो फॉर्म भर रखा है वो ज़रूर रात को परेशान होंगे जब लिस्ट में वो अपना नाम देखेंगे तो उनका नाम ही वहीं पर नहीं होगा, लेकिन इसमें जूनियर असिस्टेंट का एग्ज़ाम जो है वो शेड्यूल नहीं है, ठीक है। उसके बाद दूसरी बात देखें तो ग्यारह अक्टूबर से जो है ये आपके एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाएंगे। कहाँ होगा ये? जम्मू बेस्ड कैंडिडेट का, इसी तरह कश्मीर बेस्ड कैंडिडेट की लिस्ट आपको अलग से साइट पर मिल जाएगी, तो आप वहाँ पर जाकर चेक कर सकते हैं। ये सिर्फ जम्मू डिवीज़न के जो बच्चे हैं ये उनके लिए ही है। तो एग्ज़ाम ग्यारह अक्टूबर को होगा, कहाँ होगा बेटा आपका? नाइलिट सेंटर जो है जम्मू में नाइलिट सेंटर है, जो कि आपकी जम्मू यूनिवर्सिटी का कैंपस जो है आपका जो मेन कैंपस है जम्मू यूनिवर्सिटी का, उसी के अंदर जो है नाइलिट सेंटर जो है वहाँ पर मिलेगा आपको। उस नाइलिट सेंटर में जो है ये आपका एग्ज़ाम होना है, ठीक है। उसके बाद एग्ज़ाम तो आपको होगा, लेकिन उसके लिए एडमिट कार्ड चाहिए आपके, तो एडमिट कार्ड जो है वो आपके आज से डाउनलोड होने स्टार्ट हो जाएंगे, ग्यारह तक चलते रहेंगे। तो जब भी आपका एग्ज़ाम है आप उसको डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। आपको लेकर क्या जाना है, तो जब जब आपका एग्ज़ाम होगा तो वेन्यू में जो है आपको एक तो इस एडमिट कार्ड की कॉपी ले जानी है, जो आज से आपके निकलेंगे वो एडमिट कार्ड आपके पास होना चाहिए, और साथ ही साथ आपके पास अपनी फ़ोटो आईडी कार्ड यानी कोई भी आइडेंटिटी कार्ड जो है आपका, जिसमें ड्राइविंग लाइसेंस, पैन कार्ड वगैरह, इनमें से कोई एक चीज़ आपके साथ होनी चाहिए। ये दो चीज़ें होनी चाहिए। इसके अलावा भी कुछ आपको ले जाना है वो मैं नीचे जैसे जैसे आएगा मैं आपको बताता चलूँगा, लेकिन तो मेन जो है एडमिट कार्ड आपको साथ रखना है और फ़ोटो आईडी कार्ड आपका कोई भी चलेगा, ठीक है, जो भी आपके पास अवेलेबल है, ठीक है। और जैसा कि पहले भी आपको बता गया बताया दिया है और अब फिर बता दिया गया है कि सिर्फ वही बच्चे जो हैं उनको आगे के जो रिटन टेस्ट होना है उसके लिए क्वालिफाई माना जाएगा जब वो टाइपिंग जब करेगा तो 90 परसेंट की एक्यूरेसी उसकी होनी चाहिए और मिनिमम जो है 35 वर्ड पर मिनट की स्पीड जो है उसकी होनी चाहिए। आपको टोटल वहाँ पर 10 मिनट दिए जाएंगे टाइपिंग के लिए, लगातार 10 मिनट आपको दिए जाएंगे। जो भी बैच रहेगा उसको 10 मिनट दिए जाएंगे, पैराग्राफ एक आएगा और फिर 10 मिनट्स का एवरेज निकाला जाएगा, आपकी एक्यूरेसी का भी एवरेज निकाला जाएगा और आपकी स्पीड का भी एक्यूरेट सॉरी एवरेज निकाला जाएगा। तो एवरेज आपका 10 मिनट का वो 35 वर्ड पर मिनट आना चाहिए स्पीड के मामले में, और एक्यूरेसी आपकी 90 परसेंट एंड अबव आनी चाहिए, तभी जाकर जो है आपको अगले रिटन टेस्ट के लिए जो है वो क्वालिफाई माना जाएगा, ठीक है। और ऊपर हमने पढ़ा एडमिट कार्ड ले जाना है आपको, एक आईडी कार्ड साथ में ले जाना है। उसके अलावा आपको क्या ले जाना है, जो आपकी candidate are advise to bring two recent photographs, ठीक है। तो दो रीसेंट फोटोग्राफ जो हैं आपको वो अपने साथ में ले जाने हैं, और photo stat copy of each certificate self attested by candidate for depositing with board. तो आपके जो भी सर्टिफिकेट्स हैं आपके ग्रेजुएशन के सर्टिफिकेट हो गया, टेंथ का सर्टिफिकेट हो गया और साथ में आपका कंप्यूटर का जो है सर्टिफिकेट हो गया, इसकी भी जो है आपको सेल्फ अटेस्टेड कॉपी जो है वो आपको ले जानी है apart from the original document, ठीक है, in addition to the original document. तो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट भी आपको साथ रखने हैं और एक फ़ोटो कॉपी जो कि सेल्फ अटेस्टेड होगी इन सर्टिफिकेट्स की वो भी आपको साथ रखनी है, साथ में दो फोटोग्राफ भी रखने हैं, ठीक है। तो बाकी बस टाइम पर पहुंच जाइएगा, आपको नीचे लिस्ट में आपका वक्त बता दिया गया है। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ये बच्चों के नाम हैं यहाँ पर जो जो बच्चों ने भरा रख भर रखा है इन पोस्टों में, और यहाँ पर उनको जो है उनकी टाइप टेस्ट की डेट बताई गई है। तो टाइप टेस्ट जो आपका ये इस डेट पे होना है, टाइमिंग भी बता दी गई है, अलग अलग स्लॉट रहते हैं, तो अपना अपना देख लीजिएगा क्या टाइमिंग है और क्या स्लॉट है। और यहाँ पर पूरे काफ़ी सारे बच्चे हैं, बाईस तेईस सौ बच्चे हैं लगभग जम्मू डिवीज़न के और इतने ही कश्मीर डिवीज़न के भी हैं, तो अपना टाइम देख लीजिएगा और देख लीजिएगा। तो ये देखिए काफ़ी सारे बच्चे हैं, लगभग बाई सॉरी बीस सौ चौवन बच्चे जो हैं जम्मू डिवीज़न के हैं और इतने ही लगभग जो है इक्विवेलेंट बाईस सौ के आसपास जो है वो कश्मीर डिवीज़न के भी हैं, ठीक है। अब आखिरी का सवाल आपका आता है बेटा कि जूनियर असिस्टेंट का जो एग्ज़ाम है वो इसमें क्यों नहीं है, ठीक है। तो जूनियर असिस्टेंट का एग्ज़ाम जो है क्या वो पोस्टपोन्ड है, क्या वो नहीं है? देखिए बेटा नोटिफिकेशन में तो ऐसा कुछ नहीं लिखा गया है आपका कि जूनियर असिस्टेंट का एग्ज़ाम क्या पोस्टपोन्ड हो चुका है या नहीं हो चुका है, लेकिन आप अपनी बेसिक नॉलेज से ये आइडिया लगा सकते हैं कि अगर अभी तक यानी 8 नवंबर है आज, सॉरी 8 अक्टूबर है आज और 11 अक्टूबर को टेंटेटिव अगर आपका एग्ज़ाम शेड्यूल्ड था और आज 8 अक्टूबर तक भी अगर आपको जूनियर असिस्टेंट के लिए एडमिट कार्ड नहीं आए हैं या कोई नोटिस नहीं आया है तो आपका एग्ज़ाम जो है वो 100% पोस्टपोन्ड है, ठीक है। तो 100% पोस्टपोन्ड है आपका जूनियर असिस्टेंट का एग्ज़ाम। मे बी कुछ हफ्ते के लिए ही पोस्टपोन्ड हो, या ये भी हो सकता है क्योंकि 28 तक अगर आप सॉरी यहाँ देखोगे तो आखिरी टाइप टेस्ट की टाइप टेस्ट जो है इन एग्ज़ाम्स का वो 18 अक्टूबर का है। तो मे भी ये हो सकता है कि इस बच्चे काफ़ी ज़्यादा हैं तो पहले जूनियर स्केल स्टेनोग्राफर वगैरह के स्किल टेस्ट हो जाएंगे जब ख़त्म 18 अक्टूबर को, उसके बाद जो है आपका एग्ज़ाम हो। तो मेरे हिसाब से तो आपको यही कहूँगा मैं कि जूनियर असिस्टेंट का एग्ज़ाम जो है आपका वो पोस्टपोन्ड हो चुका है और कब होगा एटलीस्ट 18 के बाद ही अब इसका एग्ज़ाम हो, ठीक है। तो 18 अक्टूबर से पहले जो है जूनियर असिस्टेंट का स्किल टेस्ट वो पॉसिबल नहीं है, 18 के बाद ही होगा। हाँ, नोटिफिकेशन शायद आपको एक दो दिन में मिल जाए, जो भी वहाँ पर बताया जाएगा वो आपको क्लियरली बता दिया जाएगा क्या इशू है, क्यों नहीं हो पाया और कब होगा। लेकिन मेरी अपने हिसाब से तो मैं यही कहूँगा कि 18 से पहले जो है आपका एग्ज़ाम नहीं होगा जूनियर असिस्टेंट का जो स्किल टेस्ट था, 18 के बाद ही जो है वो आपका पॉसिबल हो पाएगा, ठीक है। तो आज की वीडियो में इतना ही है, देखते रहिएगा हमारे चैनल EDWARD's WING।